नमस्कार दोस्तों आज ही RS का जो नया डेट है एक्जाम का मैंस का वो आ गया है 25 और 26 फरवरी को साथ ही RPSC ने कल ही अपनी जो नया पार्टे करम है वो अपलोड किया है RS मैंस के लिए तो इस समय दो समश्यां से आप जूज रहे होंगे एक तो देट नजदीक देदी दूसरा पार्टे करम में कुछ चेंज किया है सलेबस में RPSC ने एक्नोमिक्स और साइंस को छोड़के बाकी में जितना मेजर चेंज नहीं है उतना बाकी साइनस में और एक्नोमिक्स में कुछ इस चेंजिस किये हैं जो हमके देखने हैं और उसका एक अच्छा सा में कंटेंट तेयार करना है ताकि हम अच्छे स्कॉर हम गें कर सके हैं चलिए हम देखते हैं कि क्या चिंजिस हैं चले बस मैं फर्स्ट पेपर में हम देखें तो राजस्थान के हिस्ट्री वाला जो पार्ट है वहाँ पर देखीए और सब चीजे लगभग वही है केवल और केवल आपके राजस्थान में विश्व विरासत के प्रमुकिस्तल जिन में कौन-कौन से हैं आपका जंतर मंतर आपके किले जो दिये में चे किले युनेस्को में आपकी युनेस्को की जो राज जेपुर का जो परकोटा है वो शामिल कियावा युनेस्को विराशत में राजस्तान में परेटन परेटन के अंदर आप काफी शेत्र हैं प्रेटन के किलिव अगरा भी सी में आ जाते हैं इसके अलावा आपकी कई हवेलियां हैं कई जगहें हैं कई स्थल हैसे हैं जो प्रेटन स्थल की रूप में विक्सित किये गए हैं तो उनके बारे में आपको थोड़ी जानकारी होने चाहिए राज्थाने प्रेटन की क्या इ जारी किये जाते हैं प्रेटन नीती है मारे राज्य में जारी की गई है तो यह चीज़ा आपको देखने पड़ेगी इसके अंदर बाकि और को ज्यदा मेजर चेंज है नहीं राजस्तान के इस जो हिस्ट्री वाला जो है पेपर अंड एम है नेक्स चलें कि भारतिये जो इति तो आपको यह चीज ए राज्तान बोर्ड की बुक जो है विस्वी इतियास की उसमें आपको एज़िटीज मिल जाएगी आप अपने उसके अकॉर्डिंग नोट्स प्रिप्यर कर लीजिए एक एक पेज, दो दो पेज, शॉर्ट टाइप में तो आपको यह आंसर्स लिखन आते हैं हम पार्ट टू जो है भारती अर्थशास्त्र देखिए यहां पर इन्होंने काफी मेजर चेंजिस किये हैं देखिए अग्रिकल्चर पहले भी था थोड़ी इसमें उत्पाज़ता की प्रवर्टिया जोड़ी है मैंली फूड प्रोसेसिंग इंडस्री जोड़ी है तो आपको क्या करना है एक तो राज़्य में भी फूड प्रोसेसिंग की जो पॉलिस्य है इंडस्री के लिए कुछ इंसेंटिव मिलते हैं वह आपको तोड़ा देखना है क्या उनकी स्तिति हैं क्या बेक्वर्ड लिंकेज होते हैं उसका मेनेजमेंट और आप वो देखना सब्सक्राइबं और चीजों को आपको सब्सक्राइब देखना कंवाया हुब कर लीजिए मुद्रा इस्विति के कारण प्रकार क्या उसमें उपाई हो सकते हैं आर्बिय क्या करती है वह आप देख लीजिए नमें तम वित्तायोग नों लिख दिया है तो बार-बार से लिवस चेंज नी करना पड़ेगा पहले उन्होंने पूराना वित्तायोग दे रहा जा सकता है सरकार द्वारा तो जो किये गये हैं वह आपको रमेश सिंग एक बुक आती है और एक डिल्स पॉब्लिकेशन की भी बुक जो है वो मार्केट में उपलब्द हो जाएगी आपको वन इस्टॉप सॉल्यूशन की थोड़ा स्लेवर्स की अकॉर्डिंग उसे अमें वहाँ पर कितना खर्च करती है जडीबीबी बारत की जोड़ी हैं कि सवास्ते सेवा और सिक्षा नीती अंदर वहां पर कितना करच करती है GDP बारत की बजटेस में GDP बे कितना कर्च होता है और एक ही अपने आर्थिक विकास में राज्य की भूमिका को पुनरबाशित करना कि एकनोमिक डेवलेमेंट के अंदर आपके इस्टेक की बुमिका रहती है इस्टेक का क्या रोल रहता है कि पूरे देश के आर्थिक विकास के अंदर वो योगदान दे पाता है रोजगार उनमुख व्रढ्री नहीं है जो चीज़ हम पढ़ते हैं उसी में थोड़ी सी चीज़ें हमें स्पेसिफिक करके पढ़नी है बस नेक्स्ट वेस्व करत्वेश्था में देखिए आपकी ये दो तिन टोपिक थे ये ये हटा दिये गए हैं के वल सतत विकास तो आपको यहाँ पर सस्टेनेबल डव पूरे करने में क्या गोल्स हैं इस तरह की चीज़े देखनी है जलवाईव परिवर्तन में आपको एकनॉमिक आस्पेक्ट के हिसाब से जलवाईव परिवर्तन को थोड़ा यहां देखना पड़ेगा जैसे अभी भी COP26 वह है ग्लास गो में इसके अलावा भी अन्य करें आपको परिश्य। ऩाहर। आपको आरतीक समीक्स आ ही है, इसके बाद चले हम समाथ सास्तर, समाथ सास्तर में देखिए जजादा चेंज नहीं किया है, कुछ एक चीजे से हम उताई है, कुछ एक चीजें एड की है, जैसे ये पशिमै करन लोकिक करन शब्द एड की हैं, इनके बारेम परिवासा प्रकार और इनके क्या होते है वास्तिकता में थोड़ी डेफिनेशन वगरा थोड़ी जानकारी हो तो हम अच्छे से लिख पाएंगे इनको सवल आ जाए तो ये टोपिक पहले भी था बस इसमें ये जो इसूज है वो किलियर नहीं थे पहले इतना ल प्रियार करना है क्या इस्तिती है क्या इसमें हमारे पास में वर्तमान इस्तिती क्या है क्या सरकार प्रियास कर रही है सामाजिक इस्तिती पर क्या प्रभाव पड़ते हैं इनके क्या कारण है इनके और क्या प्रियास हो सकते हैं रोकने के इन चीजों करने के तो वह हमें च प्रवंदन की जो रास्तान बोड की बुक्स हैं, वहाँ पर भी कुछ एक चीज़ां आपको इसमें से मिल जाएगी, देखिए जिए लाबों का विभाजन है तो यह आपको कहीं ने कहीं से मिली ही जाएगा, तो परेशान ना हो है, बाकी चीज़ां आप एक बार अभी से त् कर दें, दिरेदने यह चीज़ों के मेटर हमारे पास मिलता जाएगा, तो हम इन चीज़ों को भी तयार करते जाएगे, बैंकिंग और यह जो वाला पार्ट है, यह एकनोमिक्स से इन्हों ने पार्ट उठाया है, तो यह पार्ट आप एजटीज, अर्थवस्ता के जो शेत यह कोई बुक में नहीं मिलेगा, यह आपको जैसे सुझेस वगरा है, और एकनोमिक सर्वे है, अपना एकनोमिक रिव्यू है, वहाँ पर हमने एजुकेशन में, जैसे स्टेट में कैसे मैनेज किया जाता है, और कुछ एक मार्केट में मिल जाएगा मैटर इनका, तो ज़् द्वंद्य उचनोतिया है, तनाव परबंदन जैसा ही है, थोड़ा सा हमें दुविधाय क्या होती है, द्वंद्य क्या होते हैं, इनके डेफिनेशन हमें साइकलोजी में भी थी और यहाँ पर भी हम उन्हें पढ़ लेंगे, एक नेतिक निर्णे परिकिरिया जाता उसमें चीज़ें निर्ने लेने की कोशिशिस करते हैं, तो वहाँ क्या-कारक होते हैं हमारे सामने, जैसे समाजिक न्याया है, मानवी क्या चिंता है, समाज की ओर से हमारे क्या वी हो सकता है, तो उस तरह से हमें चीज़ें को पढ़ना है, बागी case studies अपने जगह है ही, साइन्स में देखो काफी चेंजिस किये हैं हमें 11-12 के कुछ मेंटर को भी इसमें लेना पड़ेगा तो आप ये सब चीज़े 9 और 10 के आप बुक उठाइए वहाँ पर काफी चीज़ें आपको मिल जाएगी कुछ एक जो मेंटर मेरे पास उपलब्द है या 10 वाली तो वहाँ पर आपकी इस मेंटर को निकाल लेंगी कोशी सीजिए कंटेंट को और तयार करना चालू कर दीजिए एक एक पेज हर कंटेंट का हो हर टोपिक का मारे पास वो शफिशन्ट है जैसे आपके पास साथ नासी है और Science and Tech की कोई बुकलेट आपको हो करेंट की दिए टमच की है या दृष्टी की है वहाँ पर आपको इन चीजें मिल जाएगी AI क्या है, Industry 4.0 क्या है, Big Data क्या होता है, क्या इसका रोल है, किस प्रकार काम करता है, Cloud Computing क्या है तो यह सारी चीजें आप अपचे से देख पाओगे, वेग्यानिक और तक्निकी प्रगती, Robotics क्या है, Machine Learning क्या है, Augmented Reality क्या है, Quantum Computing क्या है इनका एक एक पेज आप तयार करने कोशिश कीजिए, जैसे से मेटरा में भी मिलता जाएगा, मेटर तयार होता जाएगा, हम मेटरा आपको प्लब्द कराते रहेंगे, बाकि आप चीजें तयार करने की कोशिश करते रहेंगे विश्यों के बुगोल में एक मरुस्तल इन्हों ने एड़ किया है यह दियान रखना और कुछ प्रयावरनी संबंदी मुद्धिय जो हम तयार करते रहेंगे वो इसी में एड़ किया है कुछ खास चेंज नहीं है नदियां अलग से दिखा दिखा दिया है हम वैसे पढ़ते है इस सब चीजह में देखने थोड़े प्रयावरन संबंदी मुद्धिय राजस्तान के हम पढ़ी लेंगे बाकी पॉलिटी में नोचेंज है केवल और केवल आपके यहां पर अंतराष्ट्य व्यवस्ता की गट्यात्मक्ता जोड़ी है तो यह आयर की बुक आती है उसमें इदर जो जापान वगरा जो थोड़ा सा जड़ा इस्ट में है जापान है अपने दो देश और हैं उदर तो उन चीजों को देखना है बाकी कुछ खास नहीं है यहां पर एक एक नया एड़ किया है राजस्तान सुनवाय का अधिकार है दिनियम एक पेज आप नेट से या क आफ्ट आफ टम पोलीश आप अच्छे से पढ़के जाएं एशन खेल और कॉमनवेल्थ की में बागीदारी भी पिसली बार के ओल्लंपिक और प्रालंपिक थी इस बार दो और इन्होंने एड़ किये वेवार में अध्यात्मिक बुद्धी के बारे हम पढ़के जाएं एक एक नया टॉपिक है प्रतिबलों प्रबंदन तो यह 11-12 की बुक में आप कोशिश कीजिए आपको वहां से मिल जाएगा तो इसमें कोई ज़्यदा इस्यू नहीं आप एक दो दो पेज इनके तयार कर लीजिए इसमें आपके नया एक्ट जोड़ा है लोमेन मातापित और बरेन पोसनता कल्यान अदिनियम 2007 आपको ओनलाइन मिल जाएगा वहां से निकाल लिए डेट से दो पेज आपके कंटेंट तयार कीजिए एक्ट के बारे में क्या एक्ट था क्या क्या प्रावदान है क्या क्यों ने सुधार किये गए हैं क्या कमिया है और किस वास्तों में यह लागू कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं क्या करना चाहिए इसे चीज़ें आप इसके बारे में विचार कीजी हिंदी में कुछ जयाद चेंज नहीं है केवल और केवल यहाँ पर जो संक्शिप्तिकरन है उसका डेट सो शब्द का पैसेज होगा पिछली बार सो शब सब्द का पैसेज होगा उसका वन थर्ड आपको पचास शब्दों के अंदर आपको संक्शिप्तिकरन करना है बाकि नो चैंज है इंग्लिश में आपके नो चैंज है तो कुल मिला के बात यह है कि सभी लोग अभी अरे सा स्लेबस देख ही रहे थे उसको समझ नहीं गृद्बर दीजिए इस तरह सिटिंस मैंने अंडरलेइन औरे स्बस्क्राइब कीजें अभी मुझे नहीं मिल रहा है बाकि आप दteilर करना चालू कीजिए ऐसे हड़ बढ़ाण नहीं कि अभी यह यह नहीं मिल रहा है तो मैं क्या करूं कि पढ़ूं ना पढ़ूं एस नह मिल रहा है वो तयार करो जो नहीं मिल रहा हो सब मिल जाएगा आपको चिंता ना करें आप ठीक है धन्यवाद बेश्ट अफ लग 25 सब इस परवरी के लिए थैंक यू